तिनसुकिया में घरेलू नौकरानी ने घर के मालिक दंपति सहित उनकी बेटी एवं नाती को खाने में बेहोशी की दवा मिलाकर एक बड़े लूट की घटना को अंजाम दिया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार तिनसुकिया डीएम लोहिया रोड निवासी रामजीवन सुरेखा के घर में काम करने वाली नौकरानी ने पिछली रात खाने में नशे की दवा मिला दी, जिसके चलते रामजीवन सुरेखा, उनकी पत्नी सुशीला देवी, बेटी अधिवक्ता प्रेरणा सुरेखा एवं प्रेरणा का बेटा अंशु बेहोशी की नींद सो गए और नौकरानी घर में लूट की घटना को अंजाम देकर फरार हो गई। श्री सुरेखा के घर से कराने की आवाज़ सुनकर सबसे पहले तिनसुकिया national chamber of commerce के अध्यक्ष हीरा शर्मा अपने एक साथी के साथ सुरेखा के घर पहुँचे, जहाँ सभी बेहोशी की हालत में थे, जिन्हें श्री शर्मा ने तत्काल चिकित्सा सेवा हेतु तिनसुकिया सिविल अस्पताल भिजवाया, जहाँ उनकी गंभीर अवस्था को देख तत्काल एएमसी भिजवाया गया। गौरतलब हो कि जब हीरा शर्मा अपने साथी अंतु जोशी के साथ सीढ़ियाँ चढ़ रहे थे, श्री सुरेखा के घर जा रहे थे, उसी वक्त नौकरानी सीढ़ियाँ उतरकर फरार हो रही थी। पर उस वक्त श्री शर्मा को नहीं मालूम था कि यह लूट की घटना को अंजाम देकर फरार हो रही है। जब मालूम पड़ा, मोटर बाइक लेकर खोजने की चेष्टा की गई, पर वह फरार हो चुकी थी। मालूम हो कि जिस वक्त लूट की घटना को अंजाम दिया गया, रामजीवन सुरेखा के बेटे एवं बहू बाहर गए हुए थे। इधर रामजीवन सुरेखा की पत्नी सुशीला देवी को समाचार लिखे जाने तक होश नहीं आया है। इस घटना से पूरे शहर में सनसनी फैली हुई है। तिनसुकिया national chamber of commerce के अध्यक्ष हीरा शर्मा के अनुसार नौकरानी तीन दिन पहले ही काम पर लगी थी, उसका परिचय अभी तक पता नहीं चल पाया है। श्री शर्मा के अनुसार यह उस नौकरानी का अकेले का काम नहीं हो सकता, इसमें कई लोग शामिल हैं। श्री शर्मा ने जहां तिनसुकिया पुलिस से जल्द से जल्द अपराधियों को शिनाख्त कर गिरफ्तार करने का आह्वान किया है, वहीं शहर के लोगों से घरेलू नौकर नौकरानी रखते वक्त उनका फोटो सहित पूरा परिचय लेने के साथ उनका पुलिस वेरिफिकेशन करवाने का आह्वान करने के साथ सुशीला देवी के जल्द आरोग्य होने की कामना की है।